तो बच्चो इस अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं रैखिक प्रोग्रामन रैखिक प्रोग्रामन को पढ़ने के पहले जो चीजे आवश्यक है पहले हम उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं पिछले कक्षा में आपने रैखिक आसमिकाओं को हल करना सीखा था जहाँ पर दो चरोवाले और एक चरोवाले रैखिक असमीका को आपने सरल किया था दो चरोवाले रैखिक असमीका को सरल करने के लिए आपने ग्राफी विधी का भी उपयोग किया था तो इन दोनों विधियों को आपको उपयोग में लाने आना चाहिए अब बात करते हैं रेखिक प्रोग्रामन जो चेप्टर है इसके प्रिष्ट भुम्यू की बात करते हैं तो बात है यह द्वीती अभीश्व युद्ध की दूसरे अभीश्व युद्ध की जो कि 1939 से 1942 चला था उस समय ये था कि संसाधन जो थे सीमित थे जैसे कि सैनिको की संख्या गोले वारुत की संख्या टैंक की संख्या सब कुछ सीमित थे तो इन सीमित संसाधनों से वो युद्ध जीतना था, तो इसके लिए लगभग हजार गणितग्यों की एक कमीटी बनाई गई थी और उन्होंने ये थियोरी इजाद की थी, जिसे Operations Research का नाम दिया गया था, और यह जो रैखिक प्रोग्रामन है, यह रियल टाइम, अपने हमारे वास्तविक जीवन से सब्मधित जो समस्याएं होती है, उसको सरल करने के लिए हम इसका उप्योग करते हैं. तो इस अध्याय में हम पहले कुछ परिभाइसा हैं, देखेंगे कि रैखिक प्रोग्रामन क्या होता है, लीनियर प्रोग्रामिंग क्या होता है, फिर देखेंगे कि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम क्या होता है, फिर हम यह देखेंगे कि अबजेक्टिव फंक्श ऐसा कहा जाता है फिर हम देखेंगे कि constraints या कुछ प्रतिबंद या व्यवरूद क्या होते हैं और फिर उन सब को apply करने के बाद हमें सुसंगत छेत्र या feasible reason किस तरीके से मिलता है इसके बाद हम यह देखेंगे कि मूल बाहयत बिंदू प्रमे क्या होता है जिसका क्यूप योग हम प्रशनों को हल करने के लिए करेंगे जिसमें कुछ बिंदू मीलेंगे और उन बिंदोके निर्देशाrzyं को हम उद्धेशे फलन में रख करके देखेंगे और जो आवश्यक वह हमें उससे मिल जाएगा रेखी एकार्य योजना के जो अनुपरियोग है उसमें हम मेंली तीन टाइप के प्राब्लम देखेंगे जिसमें से पहला समस्या है उत्पाद-रेखा समस्या जिसमें की दो अलग-अलग मशीन या दो से अधीक मशीने होंगी और एक निश्चित समय अंतराल में एक निश्चित प्रोडक्शन लेगा वह मशीन और हमको कुछ इस तरीके से घंटे तै करने होंगे जिससे कि उत्पादन अधिक्तम हो या फिर अगर प्रॉफिट की बात की जाया तो लाभ अधिक्तम हो वह इस्तिती हमें ग्याद करनी होगी दूसरी समस्या आती है आहार समस्या जिस पर की एक डाइट प्लान करना होता है कि किन-किन आहार को लेने पर हमें मैक्सिमम जो हेल्थ को बेनिफिट देने वाली कॉम्मिनेशन बन सकता है और अंत में हम यह देखेंगे कि ट्रांस्पोर्ट प्रॉब्लम या फिर परिवहन समस्या कि अगर कोई कंपनी प्रोडक्शन करती है तो एक स्थान से दूसरी स्थान तक उस अब्जेक्ट को ले जाने के लिए हम किस तरीके से रूट प्लान करते हैं कि मीनिमम कॉस्ट में मीनिमम लागत पर वह जो अब्जेक्ट है वह मार्केट तक पहुंच जाए तो आईए सुरू करते हैं या अध्याएं पहले हम कुछ परिभासाएं देखेंगे फिर और उसे समधित कुछ प्रश्ण हल करेंगे तो इस अध्याए में कुछ परिभासा हैं जिसको की हमें जानना अवश्यक है और उसकी सायता से हम आगे अवधारनाओं को कंस्रिप्ट को समझ पाएंगे और प्रश्णों को हल कर पाएंगे तो देखेंगे पहली परिभासा है रैखिक प्रोग्रामन या फिर लीनियर प्रोग्रामिंग की तो दिये गए रैखिक असमिकाओं जिनें हम विवरोध भी कहते हैं उसको संतुष्ट करते हुए एक रैखिक फलन का सर्वुत्तम वांशित मान वांशित मान करता है या तो वो अधिक्तम भी हो सकता है या तो वो नियूंतम हो सकता है ग्यात करने का एक विसेश प्रोग्राम निर्धारन करने की जो विधी है वह रैखिक प्रोग्रामन कहलाती है तो हम इसे कुछ इस तरीके समझ सकते हैं कि हमें एक फलन दिया गया होगा और कुछ रैखिक आसामिकाएं दी गई होगी उन आसामिकाओं को संतुष्ट करते हुए हमें उस function या फलन का मान ग्यात करना होगा या तो नियुनतम मान ग्यात करने के लिए पूछा जाएगा या फिर अधिकतम मान ग्यात करने के लिए पूछा जाएगा तो हम जो विधी उपयोग करेंगे वह विधी रैखिक प्रोग्रामन या लीनियर प्रोग्रामिंग है दूसरी परिभासा है रैखिक प्रोग्रामन समस्या या फिर लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम यदि रैखिक फलन जो की रिनेतर चरों रिनेत्तर का मतलब है non negative जो की रिनात्मक नहीं है यदि रैखिक फलन जो की रिनेत्तर चरों के रैखिक असमिकाओं के समुह द्वारा निर्धारित कुछ प्रतिबंधों के अंतरगत हो उसका सर्वत्तम वानचित मान अगेर वांशितमान कारत है या तो वह अधिक्तम पूछा जाएगा या तो वह नियुनतम पूछा जाएगा उसे ग्याद करने की समस्या रैखिक प्रोग्रामन समस्या कहलाती है इसे शंचेप में LPP, Linear Programming Problem होता है उसको short form LPP ऐसा कहते है तो हम इसमें देखेंगे कि जो एक function दिया गया होगा जिसका हमें maximum या minimum value find out करना होगा ग्याद करना होगा और उसके लिए हमें कुछ शर्ते दी गई होगी इन शर्तों को ही हम प्रतिबंध कहते हैं और उन प्रतिबंधों को पूरा करते हुए function का या फलन का जो मान हमें मिलेगा वो हमारे लिए solution होगा तो जो problem है जो समस्या है जिसे हम सरल करना है या जो function का मान हमें जो ग्याद करना है जो दिये गए constraint हैं दिये गए प्रतिबंध हैं उनको पूरा करते हुए है अब अगली परिभासा है इस्टतमी करण समस्या या फिर optimization problem तो व्यवहार की ऐसी समस्या जिसमें एक रैखिक फलन का रैखिक असमिकाओं को संतुष्ट करते हुए सर्वोत्तम वांचित मान या सर्वोत्तम वांचित अधिक तमी करण या फिर नियून तमी करण या तो maximum obtain करते हैं या फिर minimum obtain करते हैं वह होता है इस्टतमी करण कहलाता है कहने का मतलब यह है कि अगर एक linear programming problem दिया गया है और उन असमिकाओं को संतुष्ट करते हुए हम उसके लिए जो value find out करते हैं जो कि again या तो maximum value होगी उस function की या तो minimum value होगी उस function की तो यह obtain करना यह प्राप्त करना यही इस्टतमी करण या फिर optimization problem कहलाता है अगली परिभासा है उद्देश्य फलन या फिर objective function तो जिसे मैं थोड़े दिर पहले फलन कहरा था वही हमारा उद्देश्य फलन है ऐसे रेखिक फलन जिसका अधिक तमी करण या नियून तमी करण दूसरे शब्दों में हम कहा सकते हैं इस्टतमी करण अभी थोड़े दिर पहले हमने देखाता है किया जाता है रेखिक उद्देश्य फलन कहलाता है सरलसा अर्थिया है कि जिस फलन का माल आपको नियून तम या अधिक्तम ग्यात करना होता है वही फलन उद्देश्य फलन कहलाता है समयनेता इसे जेड इक्वल टू इस तरीके से लिखा जाता है अगर उदारन के में लिखो जेड इक्वल टू 50X प्लस 70Y का नियूनतम और अधिक्तम मान ग्यात कीजे ये जो उद्देश्य फलन है जेड इक्वल टू यही हमारा उद्देश्य फलन है अगली परिभासा है सूसंगत या हल खेत्र फीजियेबल रिजन रैखिक प्रोग्रामन समस्या के सभी व्यवरोधों रिनेत्तर चरों के व्यवरोध सहित निर्धारित उभैनिष्ट छेत्र समस्या का सूसंगत खेत्र या हल खेत्र कहलाता है इसका मतलब ये है कि अगर एक उद्देश्य फलन दिया गया है जिसमें दो चार का उप्योग किया गया है एक्स और वाई का और इसके साथ में कुछ प्रतिबंध दिये गए है जिसे हम व्यवरोध कहते हैं जैसे कि एक्स गर्टर देन और इक्वल टू जीरो वाई गर्टर देन और इक्वल टू जीरो तो ये कंस्टेंट को फुल्फिल करते हुए जो वैल्यूज आती है वो हमारा feasible reason में ही आएगा देखिए एक्स और वाई का मान रिनात्मक नहीं हो सकता लेकिन mathematically जब हम उसको solve करते हैं तो कुछ ऐसी values मिल सकती है जहां पर एक्स और वाई दोनो या कोई एक negative value के साथ हमें maximum value देता हो चुकि वैभार में यह संभव ही नहीं है कि एक्स और वाई का मान रिनात्मक हो तो उस तरीके से उस constraint को apply करने के बाद एक्स और वाई की जो value है constraint को fulfill करने के बाद हमें जो solution मिलते है या एक reason मिलता है जिसमें हमें वहमान मिलता है जो की पूछा गया है तो उसे हम सुसंगत हल या feasible reason कहते हैं समान्य तोर पर हम एक उधारन देखेंगे या पागे प्रश्ण देखेंगे कि graph अगर बना हुआ है तो linear inequality रैखिक आसमी का है उसका graph बना हुआ है और वो एक छेत्र के रूप में आता है जिसे हम छायांकित छेत्र के रूप में दिखाएंगे shaded area एक आपको दिखाई देगा और एक या एक से अधिक shaded area में जो उभैनिस्ट होगा जो common छेत्र होगा वही उसका solution होगा अब देखते हैं कि रैखिक प्रोग्रामन समस्या का हल या फिर solution of linear programming problem रैखिक प्रोग्रामन समस्या की दिये गए व्यवरोधों को संतुष्ट करने वाले चरों के मान का समू रैखिक प्रोग्रामन समस्या का हल होता है कहने का मतलब यही है कि linear programming problem के साथ में हमें कुछ प्रतिबंध दिये गए है और उन प्रतिबंधों को पूरा करते हुए उस समस्या का या उस function का हमें जो मान मिलता है वही रैखिक प्रोग्रामन समस्या का हल है या solution है linear programming problem का तो रैखिक प्रोग्रामन समस्या किस तरीके से बनती है तो रैखिक प्रोग्रामन समस्या में मूलतह तीन अव्याव होते हैं एक है उद्देश्य फलन या objective function जिसे हम z equal to से प्रदर्सित करते हैं, दूसरा व्यवरोध या ये प्रतिबंध है, और एक तीसरा होता है रिनेतर व्यवरोध, non-negative constraints, जैसा कि x is greater than or equal to 0, y is greater than or equal to 0, इसका मतलब क्या कि x और y दोनों मान रिनात्मक नहीं हो सकते हैं, तो ये इन तीनों से जो समुह बनता है, वही हमें रैखिक प्रोग्रामन समस्या देता है, तो प्रश्न दिया गया है कि ग्राफ विधी से लाभ फलन P equal to 200x plus 500y का निवनतम वा अधिक्तम मान निम्न व्यावरोधों की अंतरगत ग्याद कीजिए, उसमें पहला है, x is greater than or equal to 0, दूसरा है, y is greater than or equal to 0, तीसरा है, x plus 2y is greater than or equal to 10, and 3x plus 4y is less than or equal to 24, ग्राफ विधी से हल करना है, तो सबसे पहली बात ये, कि इस प्रश्न को हल करने के लिए हमें पहले ग्राफ बनाना है, ग्राफ बनाने के बाद उचित क्षेत्र का हम चुनाओ करेंगे कि कौन-कौन से इस constraints को फुल्फिल कर रहे हैं, और उसके बाद हमें उसका solution मिल जाएगा, तो चलिए, इसे हल करते हैं, तो पहली बात ये कि हमारा जो उद्देश्य फलन है, ये दिया गया है, अब इसके बाद जो X is greater than or equal to 0 और Y is greater than or equal to 0 है, ये non-negativity को शो कर रहा है, X और Y दो चार रासी हैं, इनके मान रिनात्मक नहीं हो सकते, तो इसके लिए हमें particular equation बना करके इसको solve करनी की ज़रूरत नहीं है, equation inequality जो है, ये X plus 2Y is greater than or equal to 10 है, के संगत समी करण हम पहले लिखेंगे, इसके संगत समी करण क्या होगा, X plus 2Y is equal to 10, अब इसको plot करने के लिए हम इसको रेखा के अंताखन्ट स्वरूप में भी बदल सकते हैं, या फिर X और Y के अलग-अलग मान रख करके, हम बिंदूओं को निर्दिशांग ग्याद करके भी उससे रेखा का निर्मान कर सकते हैं, तो दोनों विधियां देख लेते हैं, पहले कि इसको अंताखन स्वरूप में बदलेंगे, तो क्या होता है, X upon A plus Y upon B equal to 1, तो क्या मिल जाएगा, X upon 10 plus 2Y upon 10 is equal to 1, इससे आपको क्या मिल जाएगा, X upon 5, इससे आपको मिल जाएगा, X upon 10 plus Y upon 5 equal to 1, तो ये जो रेखा है, X अक्ष पर 10 हीका और Y अक्ष पर 5 हीका अंताखन काट रहा है, तो माल लेते हैं कि ये समी करण 1 है, तो इसको हम कुछ इस तरीके से प्लाट कर सकते हैं, कि X एक्सिस ये है और ये Y एक्सिस है, X एक्सिस पर 0.10 पर मतलब ये 10 0 है और Y एक्सिस पर 5, मतलब ये 0 5 है, इन दोनों पॉइंट को मैच करता हुआ, आम एक इस स्टेट लाइन ड्रॉ कर देते हैं, जो कि आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, अब करते क्या हैं, कि इसमें अगर आप X और Y के मान रख करके देखेंगे, परिक्षन बिंदु जिसे हम बोलते हैं, अगर आप X equal to 0 और Y equal to 0 रखेंगे, तो आपको left में मिल जाएगा 0, which is not equal to 1, जो कि इसके लिए असत्य हो रहा है, तो इसका मतलब यह कि आर्थ तल में मूल बिंदु के विपरीत और जो छेत्र बनेगा, वो इसके लिए suitable होगा, पतलब इस condition को फुल्फिल करता हुआ, जो inequality को फुल्फिल करता हुआ, जो छेत्र है, वो मूल बिंदु से उल्टे और बनेगा, तो इसी तरीके से हम दूसरा समी करण जो है 3X प्लस 4Y, इस less than or equal to 20 के संगत समी करण हम लिख लेते हैं, इसके संगत समी करण क्या मिल जाएगा, 3X प्लस 4Y equal to 24, करना क्या है, less than or greater than or equal to का जो sign है, उसको equal to में बदल देना है, तो उस असमी का के संगत हमें समी करण मिल जाएगा, पुनह इस समी करण को हम रेखा के अंताखण स्वरूप में बदल लेते हैं, तो क्या मिल जाएगा, 3X प्लस 4Y प्लस 4Y प्लस 24 is equal to 1, तो यह मिल जाएगा, X प्लस 8, आठ तिया 24, और यह 4 छक्के 24, तो यह कुछ इस तरीके से मिल जाएगा, माना की समी करण 2 है, अब देखिए, यह जो रेखा है, यह X अक्स पर 8 ही काई का और Y अक्स पर 6 ही काई का अंताखण काटता है, अब इसमें, देखिए, यह X प्लस 2Y is greater than or equal to 0 था, यह छेत्र हमें मूल बिंदू के उल्टी और मिला था, मूल बिंदू के विपरीत और मिला था, लेकिन यह जो 3X प्लस 4Y is less than or equal to 20 है, यह मूल बिंदू की और का एक छेत्र मिलेगा, अगर आप inequality में कोई एक point रख करके देखेंगे, तो आपको उस तरीके साब उसको check कर पाएंगे, अब करना क्या है, कि जो इस function का maximum value और minimum value होता है, वो इन दोनों समीकरणों का, यह हमेरे पास एक समीकरण, यह समीकरण आपको दिखाई दे रहा है, यह और यह दूसरा समीकरण यह, इन दोनों का प्रतिछेद बिंदू ही होता है, या तो आक्षों पर मिलेगा वो प्रतिछेद बिंदू, या तो फिर इन दोनों के प्रतिछेद बिंदू से जो हमें निरदेशांग प्राप्त होंगे, वो हमें maximum या minimum value देंगे तो इस प्रकार हम रेखा का प्रतिछेद बिंदू ग्याद कर लेते हैं लिखेंगे कि रेखा x plus 2y equal to 10 और 3x plus 4y equal to 24 का प्रतिछेद बिंदू तो ये हो जाएगा x plus 2y minus 10 is equal to 0 और ये 3x plus 4y minus 24 equal to 0 वज गुरुन खंड विधी से हम इसको हाल करते हैं तो ये मिल जाएगा x upon 2 into minus 24 this into this minus this into this तो ये 4 into minus 10 हो जाएगा equal to minus y upon x का गुणा एक और ये 24 रिंद 3 और ये रिंद 10 ये इसके बाद एक बटे ये यहाँ एक और 4 का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा 4, रिंद 3 और 2 का गुणा करेंगे, मिल जाएगा 6 तो इसको जब आप solve करेंगे तो मिल जाएगा ये minus 48 और ये minus minus plus 40 so x upon minus 48 plus 40 equal to minus y upon देखे ये भी minus में है, ये भी minus में है तो minus minus plus हो जाएगा, ये minus 24 और ये plus 30 equal to 1 upon ये आपको मिल रहा है minus 2 तो इसको वज़ून खट्विदी से सरल करने पर हमें कुछ इस तरीके से मिला था इसको और solve कर लेते हैं तो आपको मिल जाएगा x upon ये मिलेगा है, हाँ पर आपको minus 8 और ये मिल जाएगा minus 6 और ये मिल जाएगा 1 upon minus 2 अब x की x by minus 8 equal to minus 1 by 2 से जब आप solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा x equal to 4 देखें, ये दर आजाएगा minus 8 by minus 2 तो minus minus plus हो जाएगा 2 chunk 8 तो ये x equal to 4 मिल जाएगा इसी तरीके से y equal to हो जाएगा minus 6 by 2 तो मिल जाएगा 3 तो y equal to 3 तो ये जो हमें point मिला है x equal to 4 और y equal to 3 ये प्रतिछेद बिंदू है अब इस प्रकार देखिए कि हमें अगर इसको हम ग्राफ में plot करें तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से दिखाई देगा जहां पर मूल बिंदू आप देख पा रहे हैं ओ, 0, 0 और बिंदू C है जिसको हमने 8, 0 लिखा है और बिंदू D जो है ये 0, 6 है किसी तरीके से बिंदू A 10, 0 और बिंदू B का निर्दशांक है 0, 5 और इन दोनों का जो प्रतिछेद बिंदू हमें प्राप्थ हुआ है वो E 4, 3 कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है तो ग्राफ में तो पहली बार डिरेक्टली ग्राफ से आप देख सकते हैं कि ये दोनों जिस बिंदू पर प्रतिछेद कर रहे हैं वो इनका सॉलूशन है दूसरा हमने यहाँ पर प्रतिछेद बिंदू को वजगन खंडविदी से सरल किया और आपको यहाँ निर्देशांक मिल गया अब करना क्या है A, B, C, D, E इन दोनों यह जितने सारी बिंदूएं हैं वो कौन-कौन से कंस्टेंट को फुल्फिल कर रहे हैं और कौन-सा उभेंश्ट खेत्र है यह हमें घ्यात करना है तो देखिए जो बिंदू कर निर्देशांक आपको प्राप्त हो रहा है चार- तीन जो है वो उस उभेंश्ट खेत्र में से एक बिंदू है दूसरा है शुन्य पाँच वो भी उस उभैनिष्ट बिंदू में से एक है और तीसरा है शुन्य छे ये तीन बिंदू हैं जो कि हमें या तो नियूनतम या तो अधिकतम मान देंगे तो अप करेंगे क्या हमारा जो लाभ फलन है प्रॉफिट फंक्शन है उस पर हम इन बिंदू के निर्देशांग को र लिखेंगे कि संभावयक्षेत्र के शिर्ष बिंदू जो अभी हमने थोड़े देर पहले बात की एक बिंदू है चार तीन दूसरा बिंदू है शुन्य पांच तथा तीसरा जो बिंदू है ये शुन्य छे है और हमारा जो फंक्शन है प्रॉफिट फंक्शन पी वो एक्स हमारा जो प्रॉफिट फंक्शन है पी वो एक्स वाई का फलन है जो की है 200 एक्स प्लस 500 वाई अब हम एक एक करके बिंदू का निरदशान को रख करके देखते हैं पहले चार तीन रखते हैं 200 और चार का गुणा और 500 और तीन का गुणा तो 800 हो गया और ये 1500 हो गया दोनों को जोडने पर आपको मिल जाएगा 200 इस तरीके से पी पी शुन्य पांच रख करके देखते हैं ये वाला बिंदू कंदरदशांक तो 200 इंटू 0 प्लस 500 इंटू 5 तो ये तो 0 हो जाएगा इसको सॉल करेंगे तो मिल जाएगा 2500 अब तीसरा बिंदू है वो शुन्य 6 है तो य तो इसको सॉल करेंगे तो मिल जाएगा 3000 अब देखिए इन तीनों में जो नियूनतम मान है ये आपका नियूनतम मान मिल रहा है और ये जो मान है यह अधिकतम मान मिल रहा है किस बिंदू पर अधिकतम इस बिंदू पर मिल रहा है और नियूनतम मान इस बिंदू पर मिल र चार तीन के संगत लाभ फलन पी का न्यूनतम मान तैसो तथा तथा बिंदू शून्य छे के संगत लाभ फलन पी का अधिकतम मान तीन हजार है और प्रश्ण में यहीं हमें ग्याद करने के लिए कहा गया था रेखिये कार्य योजना का अर्थ एवं उसका महत्व और उनके प्रयोग करने की दशाएं भी सीमित होती है उनके अनुकूलतम ढंग से प्रयोग को अपनाने के लिए पूर्व में कोई प्रविधी नहीं थी रेखिये कार्य योजना वह गणीती प्रविधी है जिसके द्वारा सीमित एवं विशेश दसाओं में संसाधनों जैसे की धन, वस्तू, जगह, समय तथा स्रम का अनुकूलतम उप्योग करके विशिष्ट उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सकता है उद्देश्य फलन, objective function, जिस रेखिये फलन का अनुकूलतम मान प्राप्त किया जाना है, उसे ही उद्देश्य फलन कहते हैं, जैसे की उदारण के लिए ले सकते हैं, z equal to x plus 2y अगली परिभासा है, अनुकूलतमी करण, optimization, उद्देश्य फलन के विभिन रूपों, जैसे की लाभ फलन, लागत फलन, परिवहन व्याय फलन, इत्यादी को अधिक्तम या न्यूनतम किया जाना होता है, यह उद्देश्य फलन की प्रकृती पर निर्भर करता है, लाभ फलन को अधिक्तम या लागत फलन, परिवहन व्याय फलन को न्यूनतम किया जाना होता है, इस प्रक्रिया को ही अनुकूलतमी करण या इस्टतमी करण के है, इसका मतलब यह है कि कोई एक फलन दिया गया है, लाभ फलन, लाभ फलन का मतलब क्या हुआ कि, उस फलन से ह में अधिकतम लाब प्राप्त होना चाहिए तो हम उसका अधिकतम मान गयाद करेंगे वही पर अगर किसी प्रकार का व्याय हो रहा है जैसे कि परिवहन व्याय फलन तो यह समान्यसी बात है कि व्याय को हम नियूनतम करना चाहिए तो इस तरीके से इस प्रकार की समस्याओं मे अगली परिभासा है रेखिय प्रतिबंध या व्यावरोध लीनियर कंस्ट्रेंट्स उद्देश फलन के अनुकूलत मान जिन प्रतिबंधों के अंतरगत ग्याद किये जाने होते हैं उन्हें प्रतिबंध या व्यावरोध केहते हैं ये एक घाती व्यर्जकों तथा संबंद चिन less than or equal to greater than or equal to less than or equal to or greater than के द्वारा दर्शाय जाते हैं है एक घाती होने के कारण इन्हें रेखिय प्रतिबंध केहते हैं समानने था यह z equal to ax plus by के रूप में होते हैं अब यहाँ पर जो equal to का sign है, z equal to का sign चिन, उसे हम बदल सकते हैं greater than or equal to, less than or equal to, less than या फिर greater than, इन चिन्हों से हम इसको replace कर सकते हैं तो उस तरीके से हमें अलग-अलग प्रतिबंद मिल देंगे अब चलते हैं, और रिनात्मक प्रतिबंद या non-negative constraint चरों के मान किसी भी दसा में रिनात्मक नहीं होते हैं वेशुन्य अथवा धनात्मक ही हो सकते हैं इसे x greater than or equal to 0 या y greater than or equal to 0 से दरसाते हैं अगली परिभासा है संभाव्य हल या feasible solution चरों के मानों का ऐसा समुच्य जो सभी प्रतिबंदों तथा अर रिनात्मक प्रतिबंद को संतुष्ट करता है एक संभाव्य हल कहलाता है संभाव्य हल के उप समुच्यों के रूप में पुद्देश्य फलन के अधिक्तम या न्यूनतम मान देने वाले समुच्य होते हैं जो रेखिय कार्य योजना समस्या के अनुकूल हल कहलाते हैं अनुकूल हल प्राप्त करने की विभिन्न विदिया हैं जिन में से ग्राफिय विधी को हम पढ़ेंगे आगे चलकर सबसे पहली बात यह है कि जो समस्या दी गई होगी है उसे हमें गणीती रूप में परिवर्तित करना होगा अब कैसे परिवर्तित करना होगा उसे हम देखते हैं तो पहला स्टेप यह होगा कि अज्यात रासियां कौन-कौन सी है X, Y, Z, A, B, C आप अपने तरीके से उन चर रासियों को ले सकते हैं और कितनी चर रासियां को उपयोग करना है वो प्रश्ण के अनुसार होगा दूसरा स्टेप यह होगा कि X, Y पर या जो चर हैं उस पर लागू होने वाले प्रतिबंधों को प्रश्ण में दी गई जानकारी के अनुसार रेखी आसमी करनों के द्वारा व्यक्त करते हैं अगला स्टेप यह है कि उद्देश्य फलन को दिये गए चरों के रेखिक फलन के रूप में व्यक्त करते हैं तो हमने जो दो चर उपयोग किया था X, Y या ए और B उसके रूप में हम अब्जेक्टिव फंक्शन को शो करेंगे और उसके पदों के रूप में हम लिखेंगे चौथा पद या लास्ट स्टेप यह होगा कि उद्देश्य फलन के इस्टतम मान को प्राप्त करने के लिए और इनात्मक प्रतिबंध सहित सभी रेखिये प्रतिबंधों को एक साथ लिखते और उसके बाद हमें जब यह फार्मूलेशन हो चुका होगा जो प्रषन हमें स्टेटमेंट के फॉम में दिये गया थे वाकिन के रूप में दिये गया थे उसको हमने मैथेमेंटिकल फॉम में decorट कर लिया है जैसे कि objective function है z equal to और x और y जो हमने दो चर लिये थे variable लिये थे उसके रूप में और साथ में जो constraint है या प्रतिबंध है उसको भी हमने चरो को उप्योग करते हुए गणीति ये वेंजा के रूप में लिख लिया है उत्तल बहुभुज समुच्च है convex polygon set रेखिय कारी योजना की अधिकांश समस्याओं को सुसंगत हलक्षेत्र प्रथम चतुर्थांस में एक बहुभुज होता है जो हमेशा उत्तल आकरती का होता है उत्तल बहुभुज उसे कहते हैं जिसके दो बिंदों को मिलाने वाली रेखा खंड पूर्णतह बहुभुज में होती है तो ये A, B, C, D इस तरी के से चार अलग-अलग इमेज आपके सामने दिखाई दे रहे है और इसमें से कोई भी दो पॉइंट को आप ले लो और उसमें sketch ड्रॉ करो तो वो completely इस polygon या बहुभुज के अंदर शामिल है तो वह उत्तल बहुभुज होगा उदारण के लिए A और B या एक और दो ये जो दो इमेज दिखाई दे रहे हैं इसमें दो बिंदुएं जो हैं वो पूर्णतह उस बहुभुज के अंदर हैं तो यह उत्तल बहुभुज होगा उसी तरीके से C और D ये दो अलग-अलग इमेज दिखाई दे रहा है यहाँ पर जो हमने दो रेखाएं खीची है इसका कुछ भाग बहुभुज के बाहर है तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि C और D ये जो दो चित्र हमें दिखाई दे रहे हैं यह उत्तल बहुभुज नहीं है मूल बाहतम बिंदू पर में fundamental extreme point कि रहो रेखाओं के किसी संख्या के द्वारा परिबद छेत्र में इस्थित सभी बिंदूओं में से उद्देश फलन का अधीक्तम या न्यूनतम मान शेत्र की सीमा पर इस्थित शिर्षो में से केवल एक पर होता है इसका मतलब यह है कि अगर आप objective function दिया गया है उसे draw करते हैं उसके साथ में जो constraints या प्रतिबंद दिये गये हैं उसको draw करते हैं graph में तो जो उद्देश ये फलन और आपके constraints या प्रतिबंद है उनका जो intersection point होता है प्रतिचेद बिंदू होता है तो जितने प्रतिचेद बिंदू है उन मानों को हम उद्देश फलन में रख करके देखते हैं और आवशकत अनुसार ये अगर नियुनता मान पूछा गया है तो वह बिंदू जो नियुनता मान देगा उसके लिए solution होगा तो इसमें यही कहा जा रहा है कि जो bounded reason है परिबंद छेत्र है उसमें जो उद्देश फलन है और constant है इनका intersection point या शिर्स जो जितने शिर्स हैं उसमें से कोई एक शिर्स ही उस particular question के लिए solution होगा